डेने में अब हम आपको संसद में घुसपैट के मामले से जुड़ी कुछ एहम अपडेट्स बताने जा रहे हैं संसद में घुसपैट करने और स्मोक क्राकर चलाने के मामले के मास्टर माइंड ललिट ज्ञा ने कल सरेंडर कर दिया ललिट वही वेक्ती है जो अभी तक इस मामले में फरार चल रहा था बिहार का रहने वाला ललिट ज्ञा पेशे से शिक्षक है और वो कॉल कता में काम करता है ललिट एक NGO निलाक्ष आइच से भी जुड़ा हुआ है ललिट इस NGO में जनरल सेकेटरी है 13 दिसंबर को जब संसत के अंदर सागर और मनोरंजन और संसत के बाहर नीलम और अमोल स्मोक क्राकर जलाकर हंगामा कर रहे थे तब ललिट ज्ञा भी वही मौझूद था लेकिन वो पुलिस से बचकर भाग गया ललिट ज्ञा ने इस वारदात का एक वीडियो भी बनाया था जिसे उसने NGO के मालिक को भेजा था उसमें लिखा था वो लोग सुरक्षित हैं ललिट उस वक्त हंगामा करने वाले आरूपियों की बात कर रहा था ललिट ज्ञा कॉलकता के बड़ा वजार इलाके में बच्चों को पढ़ाता था वो लोगों से कम मिलता जुलता था और आरोप है कि वारदात के पीछे सारी शातीराना प्लानिंग ललिट ज्ञा की ही थी ललिट ने केवल योजना ही नहीं बनाई थी बलकि ललिट इतना शातिर है कि उसने पुलिस स्टेशन में आत्म समर्पड करने से पहले इस घटना से जुड़े सबूत मिटा दिये ललिट ने इस घटना से जुड़े तकनीकी सबूत जैसे मोबाईल डेटा, फोटोज और वीडियोज को डिलीट कर दिया इस वार्दात के तुरंट बाद ललिट ने दिल्ली छोड़ दी थी, वो राजस्थान भाग गया था राजस्थान की कूचामन सिटी में वो अपने एक और साथी महेश से मिलने गया था महेश भी इस वार्दात में शामिल हो सकता था, लेकिन पारिवारिक कारणों से वो इसमें शामिल नहीं हुआ ललिट और महेश फेसबुक पर भगत सिंग फैन पेज के जरिये जुड़े थे महेश ने ललिट को अपने एक जानकार कैलाश के जरिये कमरा भी दिलवाया था कैलाश और महेश की मदद से ललिट ने मुबाइल सबूत नश्ट कर दिये इन्होंने सभी आरोपियों के मुबाइल फोन को जला दिया था दरसल वारदात से पहले सभी आरोपियों के फोन ललिट जहाने अपने पास रख लिये थे मुबाइल फोन जलाने के बाद ललिट ने आत्म समर्पन करने की बात कही और जैपुर चला गया पुलिस ललिट की तलाज में फोन ट्रेस करते हुए कैलाज के पास पहुंची कैलाज ने पुलिस को ललिट के जैपुर चले जाने की बात कही हालाकि पुलिस के पहुंचने से पहले ही ललिट ने पुलिस स्टेशन में आत्म समर्पन कर दिया था आज ललिट को दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल कोर्ट में पेश किया गया और 15 दिन की रिमांड मांगी गई लेकिन कोट की ओर से 7 दिन की पुलिस रिमांड दी गई संसत की सुरक्षा में चूक के मामले में आरोपी ललिज्जा को आज दिली के पट्याला हॉस कोट में पेश किया गया जहां कोट ने तमाम दलिल सुनने के बाद आरोपी ललिज्जा को साथ दिन की पुलिस रिमांड में भेज दिया गया हलाकि पूस्ताच में ललिज्जा ने बताया कि इस घटना को अंजाम तक पहुँचाने के लिए वो बाकी आरोपियों के साथ एक बार नहीं बलकि कई बार मिटिंग की मुलाकाते की और उसके बाद इस घटना की साजिसरची इसके बाद ललिज्जा ने पुलिस को ये भी बताया कि वो तमाम जो आरोपी पकड़े गए हैं उन आरोपियों के मोबाइल फोन को भी फरारी के दौरान नस्ट कर दिया था क्योंकि वो जानता था कि अगर ये मोबाइल फोन पुलिस के हाथ लगते हैं तो कई एहम सुराग और सबूत पुलिस को लग जाएं और वो यह नहीं चाहता था कि पुलिस के हाथ में कोई भी सबूत लगे ताकि पुलिस को ये भी ना पता चल सके कि इस घटना के पीछे कौन है कौन इसका सुत्रधार है। पुलिस को ऐसा लग पुलिस को ऐसा लगता है। इसलिए पुलिस इन तमाम आरोपियों से अलग लग बैठा कर भी पुलिस ताच कर रही है। इन साथ दिनों में पुलिस को ललित से कई तरह के जवाब चाहिए। जैसे संसत में घुसपैट की पूरी साज़िश में कौन-कौन शामिल है। इस वारदात के लिए फंडिंग किस ने की थी। सभी आरोपी एक दूसरे के संपर्क में कैसे और कब आए। इसके अलावा पुलिस को आरोपियों के मुबाइल फोन रिकवर करने है। पुलिस को इस मुबाइल फोन से डेटा भी रिकवर करना है। संसद में हुए विरोध प्रदर्शन में जो चारो आरोपी शामिल थे। उन चारो आरोपियों के फोन मास्टर माइंड ललिज जहा ने जला दिये थे। अब ऐसे माई यह बात करते हैं दिजिटल फुट्रिंट के बारे में हम लोग साथ शाक्षा दुगल जी है। जो भी हम लोग को बताएंगे कि कैसे फोन के जलने के बावजूद जो फोन का पूरा मेटा डेटा है जो डिजिटल फुट्रिंट है। उसको इन्विस्टिकेशन एजन्सी आराम से आसिल कते हैं। देखे आज की डिजिटल यूप में नामुंकिन जैसा कुछ नहीं है। बहुत कम ऐसी चीजें जिसको रिकावर नहीं कर सकते हैं। इस केस में आपने फोन जरूर जला दिया। लेकिन वाटसाप यूज़ करते हैं। अगर 只बेटे अगर चार्टाप्स होते हैं। तो आफके चैट बैकटकीशक करते हैं। गूगल के ऊपने कॉंट tarafक्स आटेच करते हैं। परेटेश सब्सकी ऑन जलेटें। कि या आरोपियों ने किन-किन लोगों से बात की है जो आगे हमारी इंवेस्टिकेशन में वदद कर सकता है तो फोन के आपके फोटोस हों, चैट्स हों, कॉन्टैक्स हों ये सारे सारे रिकवर अराम से किया जा सकते हैं जांच एजेंसियां आप ललित के जरिये इस पूरी वारदात का एक खाका तयार करना चाहती है ताकि वो समझ सके कि ये लोग इतनी आसानी से संसत के अंदर जाकर स्मोक क्राकर जलाने में काम्याब कैसे हो गए यही नहीं, पुलिस ये भी पता लगाने की कोशिश कर रही है कि संसत की सेक्योरिटी के बारे में इन लोगों को इतनी खास जानकारी कैसे थी जैसे सागर और मनोरंजन के बाएं पैरों के जूतों में स्मोक क्राकर रखे गए थे यानि उन्हें पता था कि जब चेकिंग होगी तो जूतों की नहीं होगी और सुरक्षा एजेंसियों की नजर बाएं पैर के जूतों पर नहीं पड़ेंगे